तो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने Vi sim की do not disturb service को कैसे ऑन कर सकते हैं, मतलब dnd service को कैसे आप ऑन कर सकते हैं अपने सिम पर। जो कि आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके में कोई भी सिम पर, Vi की सिम पर आपको कोई फालतू की कॉल्स या फिर फालतू के एसएमएस आते हैं तो उनको आप कैसे बंद कर सकते हैं। जो कि आज की इस वीडियो में आपको फुल प्रोसेस देखने को मिलेगा। इस वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस वीडियो को लाइक कर देना, प्लीज चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वाला आइकन को जरूर पास कर देना। सो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting any time.
So guys, आपको अपने Vi sim के dnd service को एक्टिवेट करने के लिए सिंपली से मैं आपको दो प्रोसेस बता रहा हूँ। तो सबसे पहला प्रोसेस जो आपको देखने को मिल जाता है एप्लीकेशन के थ्रू, मैं आपको सबसे सेकंड वाला प्रोसेस सबसे पहले बता रहा हूँ। सिंपल से आपको कॉल करनी है इधर पर 199 पर। 199 पर आपको कॉल करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको बोलेगा कि आप 5 प्रेस करिए। इसके बाद आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेगा। 1 प्रेस करने के लिए आपको dnd service activate करना चाहते हैं तो 1 प्रेस करिए, फिर 2 प्रेस करिए। तो इधर से आप डायरेक्टली मतलब अपनी dnd service को एक्टिवेट एंड डीएक्टिवेट कर सकते हैं। बट अगर आप एप्लीकेशन के थ्रू करते हैं वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ देखने को मिल जाती है। उधर पर अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं, जो कि आप बहुत ही अच्छे से देखने को मिल जाता है और कोई भी कस्टमर केयर को कॉल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो सिंपल से आपको प्ले स्टोर से Vi का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इसको सिंपल से आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद अपना मोबाइल नंबर इधर पर रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर करने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप कि आपको फिर क्या करना है। रजिस्टर करने के बाद आपको ओटीपी आएगा, ओटीपी इंटर कर देना है इधर पर। इंटर करने के बाद आपका अकाउंट जो होगा वो उधर पर Vi application पर ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको मीनू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो लेफ्ट साइड पर आपको अकाउंट का जो ऑप्शन देखने को मिलता है उस पर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा और साथ ही में इधर पर आपको कई ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे जाना है और साथ में do not disturb वाला ऑप्शन देखने को मिलता है और साथ में dnd आपको देखने को मिलता है एक ब्रैकेट के अंदर। तो इस पर आपको सिंपली से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। फिलहाल में मैं सभी सर्विसेज को अपनी सिम पर एक्टिवेट किए हूँ, बट आपके में कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, ये सभी ऑफ होंगे, ये सभी ऑफ होंगे आपके में। और मैं आपको एक एक करके अच्छे से समझा दे रहा हूँ क्योंकि मैं एक्टिवेट कर चुका हूँ अभी फ़िलहाल मैं तुरंत डीएक्टिवेट नहीं कर सकता क्योंकि 24 आवर्स के बाद ये मैं डीएक्टिवेट कर पाऊँगा, तभी मैं आपको बता पाऊँगा। तो सिंपल से मैं आपको अभी बता देता हूँ अच्छे से समझा के। इधर पर सबसे पहले आपको your dnd is fully activate का ऑप्शन देखने को मिला है। ये ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। इधर पर आपको देखने को मिल जाएगा your dnd service all activate का ऑप्शन। अगर आप ऑल एक्टिवेट पर क्लिक कर देते हैं तो सभी सर्विसेज जो होंगी ये टॉगल बटन, बटन सभी ऑन हो चुकेंगे इधर के। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने ऑल में क्लिक किया था तो मेरे सभी टॉगल बटन ऑन हो चुके हैं, सभी मतलब सर्विस ऑन हो चुकी हैं। बट इधर से आपको कैटेगरीज देखने को मिल जाती है सबसे पहले तो, तो आप कैटेगरी के हिसाब से इधर पर चूज कर पाएंगे। अगर आप बैंकिंग वाली आप कोई भी सेवा, अगर आपके मैसेज या फिर फ़ोन कॉल्स वगैरह बैंकिंग की तरफ से आती है तो इधर पर आप ओपन कर देंगे तो आपके कोई भी ना बैंक के मैसेज आएंगे ना कुछ आएगा आपकी सिम पर। तो ये अपने हिसाब से आप देख सकते हैं। इसको मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप इसको ना बंद करके रखिए, मतलब इसको ना ऑन करके रखिए आप टॉगल बटन को, क्योंकि बैंकिंग सर्विस का आपको ज़रूरी होती है, इसलिए आप इसको ऑन करके ना रखिए। और साथ में एजुकेशन की, हेल्थ की, मतलब कोई भी फालतू के मैसेज इधर पर आप पढ़ सकते हैं, सभी अपने हिसाब से क्रिकेट वगैरह के देख सकते हैं, अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। और साथ में इधर पर आपको मूड टाइप्स देखने को मिल जाता है, मोड्स। तो इधर पर आपको अगर वॉइस कॉल के जरिए आपको चाहिए ये सब चीज़ें, मतलब आपकी वॉइस कॉल जो आती हैं उनको भी अगर आप ऑफ़ करना चाहते हैं तो इसको ऑन करेंगे। अगर एसएमएस आते हैं आप उनको भी ऑफ़ करना चाहते हैं तो इसको ऑफ़ करेंगे। और जितने भी ऑप्शन मतलब देखने को मिल जाता है ये सब ऑफ़ कर सकते हैं अपने हिसाब से, अगर आपको ये सब नहीं चाहिए। और साथ में इधर पर आपको डेज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिस डेज को आप इधर से हटा देंगे उस डेज को आपको ये सर्विस ऑन देखने को मिलेगी, मतलब सभी मैसेज और कॉल्स आने लगेंगे उसी दिन अगर आप इधर से वो दिन हटा देते हैं तो अपने हिसाब से आप इधर मैनेज कर सकते हैं। वो आप डेज हटाना चाहते हैं जिस दिन आपको कॉल या फिर मैसेज रिसीव होने लगे उस दिन को आप इधर से मैनेज कर सकते हैं। और साथ ही में टाइम बैंड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, मतलब आप चाहते थे इस टाइम तक हमारे में ना ही कोई फालतू कॉल आए ना ही कोई फालतू मैसेज आए, तो इधर से आप टाइम भी इधर पर सेट कर सकते हैं। और सिंपल से आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है सभी चीज़ें ऑन करने के बाद। फिर आपकी मैं आपको बता देता हूँ सभी ऑन करके, फिर से ये सभी आपको ऑन कर देनी है अपने हिसाब से। और सबमिट पर आपको सिंपली से क्लिक करेंगे। इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा और साथ में इधर पर आपको change to change D N D performance का ऑप्शन देखने को मिलेगा और सिंपली से आपको प्रोसीड पर सिंपली क्लिक कर देना है। फिर आपकी जो सर्विसेज होंगी वो एक्टिवेट हो जाएंगी। फिलहाल में मैं एक्टिवेट किए हूँ इसलिए मेरे में एक्टिवेट नहीं हो रही हैं क्योंकि पहले ऑलरेडी एक्टिवेट मैं किए हूँ। सो गाइस इस तरह से आप बड़ी आसानी से अपने सिंपल DND service को एक्टिवेट कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रोसेस आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो मैंने अपने चैनल पर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, तो आप जाकर देख सकते हैं। डीएक्टिवेट भी आप उधर से बड़ी आसानी से कर पाएंगे। सो गाइस आज की इस वीडियो में कुछ इतने प्रोसेस आपके साथ शेयर करना था। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। प्लीज चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जो पास कर देना। बट कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे इंस्टाग्राम पर भी आप पूछ सकते हैं। यूजर नेम है अभय सोनी ट्वेंटी सेवन, लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। Thanks watching guys.